इस्ट्रलाजी सिंप्लिफाइड में आपका स्वागत है जोतिश सलाम में आज हम चर्चा कर रहे हैं फलादेश के बारे में कि किस तरह से फलादेश करने में सुर्ष्योदय राशियों का महत महत्पूर्ण योगदान होता है अगर आपकी सुर्ष्योदय राशि जो भाव से सम्बंदित आप जातक जाती का पुष्ण पुछना चाहते हैं और वहाँ पे सुर्ष्योदय राशियो राशिया आ जाती है तो उसके फल जल्दी प्राप्त होंगे इस तरह से आप देख सकते हैं कि अगर मालो कोई साधी का प्रश्ण कर रहा है तो साधी जल्दी हो सकती है अगर आपके हात्वे भाव में पांच्वी छट्वी साथ्वी आठ्वी या ग्यार्वी राशि हो तो यह सुर्ष्योदय राशिया होती है और अगर यहां पर यह कि इनके स्वामी भी केंद्र में, त्रिकोण में हो, सुपरभाव में हो और जो कारक है लड़की के लिए गुरू और लड़की के लिए सुक्र यह भी अगर इस्तिती अच्छी हो केंद्रिकोण में, सुरासी, मितरासी की हो तो हम फाला देश कर सकते हैं कि यह जाता का और जाती का जिनका हम बात कर रहे हैं और यह इस्तिती बन रही है, तो उनकी साती जल्दी होने की संभावना बन जाएगी, सात में अगर गोचर और दसा भी सपोर्ट करती है तो, तो सुर्सद रासियों का बहुत उम्हत होता है, अगर कोई धन की इस्तिती जानना चाहे तो ज जुब धन काती जल्दी होगी, ऐसी संतान प्राप्ति के बारे में जानना चाहते हैं, तो पंचमभाव में अगर शुर्षवर आसी जो पांचन रूमबर की सिई रासी है, चे नमबर की कञन्या रासी, सात नमर की तूला रासी, आट नमर की वस्द रासी है, और सुर्षव जो कारक गुरु है उसकी इस्तिति अच्छी है तो हम बता सकते हैं कि इनको बच्चे जो पश्ण पूछा है वो जल्दी होने की संभावना हो जाएगी तिस तरह से फालादेश के लिए आज हमने बात की कि किस तरह से शिर्शुत राशियां आपको जल्दी विहाओं की इस्त सिति पनाएगी धन की सिति बताएगी ऐसी तरह से आप नोकरी यह साय आदिकी भी जानकरी दे सकते हैं तो यह फलादेश देने के लिए संचित जानकरी देने का पैतने किया अगर आपको पसंद आ रहे हैं तो हमाई चैनल एस्टारी सिंप्लिफाइट पर उपलब वीडिय किये उनका भी लाब उठाइए जो विस्तरत्म बताया गया है और आपके हमारे वीडियो को लाइक किया चैनल सब्क्राइब किया उसके लिए आपका लिए बहुत-बहुत धन्यवाद